आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं हो रही है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में ना ये ये वाला ये फाइल का ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ना ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। यहाँ पर आपको ना नीचे आना है, इसमें आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको एक क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है। अब आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है। आपको एंड्रॉइड सिस्टम के नीचे ना ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू, इसे भी आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अंदर भी आपको स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है, यहाँ पर भी आपको इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको इस सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको इस सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना ये ऑप्शन मिलता है erase all data factory reset, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लाएगा। Erase all data factory reset पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी जो incoming call स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में, ठीक है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।